आपने एक function define करना है जो बताएगा आपको दोनों में से कौन सा नंबर बढ़ा है ठीक है उसके बाद आप user से दो नंबर लोगे और उन दोनों नंबर को function में pass करोगे और वो function बताएगा कि कौन सा नंबर बढ़ा है अई होब आप इस access test को try करोगे